अब बबल तक सब्सक्राइवित डिश्यों कि अभी ग्रहिट रोतक चम्ता जैसा कि हमने कल देखा था कि रोतक सम्ता है है इसको दो बाखर पिशुट्सकते हैं भी दो परकार की लुकी जीवन काल के दोरान प्राप्त की गई या ग्रहण की गई उमृति होती है यह सुक्षम जीव या इनके द्वारा उत्पन उत्पापचे पक्तार्थों के पूरो अनुभों में के आधार पर रबाप्त की जाती है यह जीव के जीवन काल के दोरान रोग के परती रोधकता के रुप में विक्सित होती है और इसमें एंटी बोडिज उत्पन होती है इसे स्पेसिफिक इमेनिटी भी कहा जाता है क्योंकि यह किसी रोग होने पर ही उस रोग के रुध उत्पन होती है इसको दो भागों बाट जा सकता है एक्टिव एंड पैसिव इमेनिटी एक्टिव एक्वाइड इमेनिटी सक्क्रिय अभिग्रेईत रोतक जमता एक्टिव एक्वाइड इम्यूनिटी प्राणी अथ्वा पोशक में रोगानों के संकर्मन के उपरांत अथ्वा ठीका करण के द्वारा उत्पन होती है पोशक की दे में एंटिबोडी अथ्वा पर्ति रोती रोधक चमता युक्ट कोशकाएं बनती हैं और इस परकार की रोधक चमता एक बार विक्सित हो जाने के उपरांत लंबे समय तक बनी रहती है शक्रिय परकार की रोदक चमता को उद्धिपन प्राप्त होने के बाद उद्धिपन होने में कुछ समय लगता है और इसे समय को लेटेंट पिरेड या सुसुत काल कहा जाता है यह भी देखा गया है कि यदि व्यक्ति को पूरों में दिये गई पर्तिजनिक उद्धिपन दुबारा दिया जाता है तो पर्थम बार के अपेक्षा दुत्ते बार दिये गई उद्धिपन के फलसुरूप रोदकता अधिक सिग्रता से विया अधिक परबलता के साथ होती है इसे के हम कहते हैं Monsieur of Secondary response कहते हैं यह तहर परकार की रोदकता एवं कोशी की रोदकता शमता cellular immunity को विख्षित करने के साथ साथ immunological memory से सम्बन दिती भी होती है छक्रिया परकार शमता है यह अक्रिया परकार की रोदकता से आदिक परबावि होती है arises go इसको दो भागों बाढ़ सकते हैं नैचुरल एक्टिव इम्मिनिटी और आर्टिफिसल एक्टिव इम्मिनिटी इस प्रकार की प्रतिरक्ष्य प्राणी में प्रतिजन के प्राकर्तिक संकर्मन के फल्सुरूप उत्पन होती है उद्धान के लिए चेचक रोग से ठीक हो रह इसको चेचक का संकर्मन हो जाने पर इसी व्यक्ति में चेचक के प्रतिरोधक्समता विक्सित हो जाते हैं तथा दोबारा चेचक के रोगानों के संपर्क में आने पर चेचक रोग से नहीं होता है कुछ वाइरस जैसे की मंपस और चेचक के संकर्मन के उपरांत रोगी में इनके परति कई बार जीवन परियन तक की परतिरक्षा उत्पन हो जाती है इसके विपरित कुछ जीवन जनीत रोग जैसे बैक्टिरियल डिसेंटरी इत्यादी में अर्जित परतिरक्षा छोटी अर्टिफीशियल एक्टिव इम्मुनिटी प्राणी में इस परकार की प्रतिरक्षा टीकाकन प्रति के फल सुरूप उत्पन होती है मर्द या जीवित लेकिन एटिनवेटिड अथ्वा इनके टॉक्सोइड जो है उनसे टीकों का निर्मान किया जाता है एटिनवेशन के कारण सुक्सम जियों की रोग जनक्ता को समाथ रोग जनक्ता तो समाथ हो जाती है लेकिन उनकी एंटिजनिसिटी बनी रहती है प्रतिजनक्ता बनी रहती है इस से टीके रोगों के संकर्मन से तो बचाते हैं प्रन्तु प्राणी को रोगी नहीं करते हैं प्राणी में किसी परकार का रोग उत्पन नहीं करते हैं जीवित एटिन्वेटेट टिकू में एंत्रस वैक्सीन, पोलियो की सेविन वैक्सीन, बिसीजी वैक्सीन आदिक पुसम मेलित किया जाता है, मर्द सुक्सम जीवियों से निर्मित टिकू में इनके जो वारूलेंट इसवित इस परकार से नष्ट किया जाता है कि इस शमस्थ परक्रम में जो परति जनों को क्वाहल रखा जैता है जिवित सुक्सम जिवियों से निर्मित टीक है, मर्द सुक्सम जिवियों के दोरह बनाएगे टीकों से कही अधिक परतिरक्षा उत्पन करते हैं यही कारण है कि मर्द सुक्सम जिवियों से टीकों के परियोग से परतिरक्षा कम समय के लिए उत्पन की जाती है और इसी वज़े से नियमित अंत्राल पर बार बार इन टिकों को लगाया जाता है पर्थम जो खुराक होती है उसे प्राइमरी डोज कहते हैं जब कि इसके बाद दी गई खुराक को बुस्टर डोज के रूप में जाना जाता है उधान के लिए पोलियो की साल्क वैक्षिन सेकिंड है पैसिव इम्मुनिटी या पैसिव एक्वाइड इम्मुनिटी चमता कि जाते है या तेयार आवस्ता में पहुंचाई जाते है तो इससे हम क्या बोलते हैं अक्रिय रोदक चमता बोलते हैं इसमें कोई प्रतिजनिक उद्धिपन भी नहीं होता है और इस प्रकार प्राप्त रोदक चमता में पोशक की धे कोई शक्रिय किरिया नहीं करती है शक्रिय प्रकार की रोधक चमता से ये कम परभावी होती है और अक्रिय प्रकार की रोधक चमता को पोशक की धे में प्रवेश कराने पर किरिया सिल होने में कोई समय नहीं लगता या यह कहें कि कोई इसमें नहीं होता जबकि हम जानते हैं शक्रिय प्रकार की रोधक्षमता में लेटेंट पीरिड पाय जाता है जो अक्रिय प्रकार की रोदग समता होती है यह अल्कालिन होती है क्योंकि इनका उद्गम पोशक में नहीं होता और यह कुछ दिनों या महा के उपरांद क्या हो जाती है नस्ट हो जाती है इसको भी हम दो भागुम बाढ़ सकते हैं नैचुरल पैसिव इम्मुनिटी और आर्टीफिशल पैसिव इम्मुनिटी निस्करी परती रक्षा विशेश रूप से जो गर्बस सिस्सू के लिए अधिक मैतोपून होती है जो कि अपनी माता के रक्त में आरे परती रक्षियों को उपले संटा के रास्ते अवसोशित कर लेते हैं इसके अलावा माता के दवारत सरावीद पर्थम दूप जिसे कॉलेस्टरम बोलते हैं मैं उपस्तित अटी बोडि से थी शीसों में परती रूप तक्ता उत्पन हो जाती है सेकिंड है एक्क्वाइड पैसिव इम्मुनिटी इस परकार की इम्मुनिटि की बात करें तो इसमें जो रेडिमेट एंटिबोडिज हैं वो क्या किये जाती हैं बोडी के अंदर इंजक्ट करवाई जाती हैं उधान के तोर पर कुट्टे बंदर सुवर आदी दवारा मनुश्य के काटे जाने पर इंजेक्षन दवारा अक्रिय रोदक्षमता के रूप में रैबीज वायरस को निश्करिये करने तो तयार अवस्ता में प्रेशित की जाती है और इसके लिए एक से अधिक इंजेक्शन कुछ दिनों के अंतराल में दिये जाते हैं किन्तु कुछ वर्सों के बाद ही यदि उस मनुश्य को पुने कुट्ता काट लेता है तो इस परकार की इंजेक्शन पुने लगवाने पड़ते हैं क्यूंकि पूरों में तयार अवस्ता में जो एक्वायर्ड इम्यूनिटी थी वो क्या होच्चु की होती है समाप्त और इसके उपचार है तो रोगी को एंटी टिटेनस सीरम एटी एस के इंजेक्शन दिये जाते हैं